चानक के I.S. Academy में आप सभी का स्वागत है आज जिस विशे पर हम बात करने वाले हैं वो है वारानसी हाल ही में SCO ने प्रेटन और सांस्करतिक राजधानी के रूप में वारानसी का चैन किया है तो आए इसी के बारे में आज हम विस्तार से बात करेंगे भारत की संस्करती और परंपरा को परदर्शित करने वाले पवित्र शहर वारानसी को शंगाई सहयोग संग्ठन की पहली परेटन और सांस्करतिक राजधानी घोशिप किया गया है उजबेकिस्तान के समरकन में शंगाई सहयोग संग्ठन के राष्टा देक्षों की परिशत की बार्वी बैठक में वारानसी शहर को वर्ष 2022 और 2023 की अगदी के दोरान पहली बार SCO परेटन और सांस्कृतिक राजधानी के रूप में नामित किया गया है SCO परेटन और सांस्कृतिक राजधानी के नामांकन के लिए नियम 2021 में दुशामे SCO शिकर समेलन में सांस्कृति और परेटन के छित्र में SCO सदस्य राजों के बीच सहयों को बढ़ावा देने के उदेश से अपनाए गये थे ये नई पहल 15-16 सितंबर 2022 को समरकन शिकर समेलन के बाद से लागू भी हो चुकी है यानि कि 15-16 सितंबर 2022 से एक वर्ष के लिए वारानसी जो है राजधानी के रूप में नामित रहेगी और ये तब तक रहेगा जब तक अगली साल भारत जो है S.C.O की अधक्षता नहीं कर लेता है इस सिर्षक का उदेश है क्या है तो इस सिर्षक का उदेश है सदस्य राजों के बीच लोगों से लोगों के संपरक और प्रेटन को बढ़ावा देना है भारत सितंबर 2022 से सितंबर 2023 तक S.C.O की अधक्षता करेगा S.C.O सदस्य राजों के बीच सांस्कृतिक और प्रेटन राजधानी का शिर्षक रोटेट होगा जैसे कि अगले वर्ष जो देश अधक्षता करेगा उसके पास ये राजधानी का टैक चला जाएगा अब इस शिर्षक का अर्थ क्या है इसके क्या अर्थ निकलते हैं आईए अब देख लेते हैं प्रतेग वर्ष सदस्य देश की सांस्कृतिक विरासत वाले शहर को जो संग्ठन की अधक्षता का कारेभार ग्रहन करता है उसे इस उपादी से समानित किया जाएगा जिस शहर को ये सिर्षक मिलेगा उस शहर के सांस्कृतिक आर्थिक सामाजिक मुल्यों को बढ़ावा देने और आपस में जोड़ने में ये मदद करेगा दूसरे देशों से लोगों से लोगों के बीच सहयोग S.C.O. ढाचे के तहट एक महत्रपुन छेत्र भी है और सगस्य राजे बहुत सक्रिय और सकारात्मक रूप से संस्कृतियों में बड़ी संख्या में सहयोग को लागू करते हैं इसमें भी यह सहयोग करेगा भारत ने अध्यक्ष पद का कारेभार समहाल ही लिया है और अगले राष्टा ध्यक्षों के शिकर सम्मेलनों की मेजबानी करेगा तो ये सारे इससे मतलब निकलते हैं कि किसी भी शहर किसी भी देश के किसी शहर को सांस्कृतिक राजधानी बनाने का मतलब है कि वो देश एक साल के लिए बहुत महत्तपुन भूमिकाय निभाएगा ना किवल सांस्कृतिक रूप से आर्थिक सामाजिक रूप से राजनेतिक रूप से भी अब इसके लाब क्या होंगे तो ये पहली बार हो रहा है कि S.C.O. प्रेटन और सांस्कृतिक राजधानी के रूप में व विशेश रूप से मध्य एशियाई गणराज्यों के साथ भारत के प्राचिन सब्यतागत संबंदों को भी रेखाकेत करता है। लेखक, संगीतकार, कलाकार, फोटो पत्रकार, यात्रा ब्लॉगर और अन्य आमंतरित अतीतियों के आकरशित होने की उम्मीदे हैं। तो ये एक साल चलने वाले सारे कारेकरम हैं जो की सब को आकरशित करके रखेगा। तो इसलिए इसका महत्तो भी बढ़ जाता है। अब हम बात कर लेते हैं संगहाई सयोग संग्टन के बारे में जिस संग्ठन ने वारा नसी को सांस्क्रतिक ग्राजदानी एक वर्ष के लिए चैनित किया है। चार प्रिवेक्षक यानि कि अब्जर्वर कंट्रीज और छे समवाद भागीदार यानि कि डायलोग पार्टनर्स इसमें शामिल हैं। इसका मुख्य उद्देश चेत्रिय सुरक्षा सुनेश्चित करना, सीमा मुद्दों को हल करना, आतंकवाद और धार्मिक अतिवाद क समाधान करना और छेत्रिय विकास को बढ़ावा देना है। इसके साथ ही हमारा आज के टॉपिक यहीं पर संपन होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद और हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू सो मचू दो फोगेट तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब करने देशने हैं। ना भूलें थैंक यू सो मचू.